नमस्कार दोस्तों तो टूंडड कर गए तो मैं कुछी देर में अपनी बात सिरू करूंगा एक के करके जाएन होते जा रहे हैं वे टचिंग 1000 नौ तो गुड़ाफरन फ्रेंज्स सभी शेप शॉपर्स को सभी वोलिणियंस को मेरा बहुत बहुत नमस्कार बहुत आपका कि आप दुपैर में मुझसे मिलने आए मुझसे मिलने आए मुरी बात सुनने आए मेरा होसला आप जाही करने आए और मैं आपके साथ कुछ करने हो दीपकसर ने उसके लिए मैं हर सरका दीपकसर का एक बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा उनका बहुत ज्यादा आभार प्रकाट करना चाहूंगा कि उन्होंने एक बार फिर से मुझे वोलिणिया का मज़ दिया जिससे कि मैं आप सब के पास इस बुस्किल वक्त म मैं आपके साथ बैठ कर बात कर सकूँ दोस्तों वैसे तो हम लीडर्स को फेस्बुक लाइब पे टेकनोलोजी के थूरू बात करना उतना फैमिलियर नहीं है हमें तो आदत है जब हाजारों लोग सामने हों और हम खड़े हों और जब सामने से भी वैसे ही रेस्पांस आए जतनी तेज आवाज सामने से आए उतनी तेज आवाज में हम बोल पाएं और जब तक दोनों तरफ से डायलोग ना हो हमें मजा नहीं आता लेकिन यह मुनोलोग भी हमें क उन्ज़बूरी में हम कर रहे हैं कि मैं एक तरफ से बोलता जारा हूँग आपको सिर्प सुनना है और देखना है और मुझे आपकी आवाजे सुनाई नहीं देगी मुझे आपकी तालियां मुझे आपका उत्साह नजर नहीं आएगा लेकिन 1100 लोग अलड़ी हमारे साथ जाइन कर चुके हैं तो इसका मतलब है कि आप बहुत उत्साहित हैं बहुत जोश में हैं आप मुझे स सुननाचाते हैं वैसे मैंने आपको बताए कि यह सही वक्त नहीं है फेस्बुक लाइड जाने का की दौपैर का दो बजे का वकत है इस वश्याकर लोग आप में से एंदिनों में क्यों क्यों की काम नहीं है तो करिल लव को पर्मा रहें होंगे काफी लोगों को सवाज में गर में बैठने की हम सबको आधत नहीं है पूरे दिन घर में रुखने की और मैं तो देख रहा हूं आज के दिन senior leaders भी करोड़ोपती लोग भी और करोड़ोपती लोग भी आज कल ध्याड़ी मजदूर जैसे हो गए हैं मैं seriously बोल रहा हूं यह बात कि ध्याड़ी मजदूर जैसे हो गए हैं क्योंकि किसी को दोगरत की रोटी के लिए घर में पोचा लगाना पड़ रहा है जाडू लगाना पड़ रहा है उसके बदले रोटी मिलती है कोई बचारा बरतन साफ करता है तो दो रोटी मिलती है कुछ इस लोग तो हॉस्पिरल में मिलते हैं मस्ती खोर लोग हमारे सामने बैठे हुए हैं मेरा इमानना है जिसकी मस्ती जिन्दा है उसकी हस्ती जिन्दा है जिसकी मस्ती जिन्दा है उसकी हस्ती जिन्दा है वो कहते हैं ना फिक्र में रहते हैं तो कुछ जलते हैं बे फिक्रे रहते हैं तो दुनिया जलती है अगर हम मूट जाए रहेंगे तो अपना ही खून जलेगा और अगर हम मुस्कराएंगे तो दुनिया हमें देख देख के जलेगी यह आजकल बिल्कुल सच है आजकल लॉकडाउन का वक्त है और लॉकडाउन के टाइम पे क्योंकि हम सब की और लगनों एसी हाउसफफे से जिननके लिए हमेशा कर लॉकडाउन है उन्वहिं कि पिचारी के लिए लिए अपने भर जहाए बाहरख देखा कि नहीं नहीं रहाएं इनके नहीं सेहर की तरफ नहीं गई या गई तो बहुत दुनों के बाद किसी अगर्य को दिल्ली हो इन गलता है कुछ भी नहीं हुआ उन से हमेशा ही लाइण है। वहाद कीजिए अज धन के बारे में कि जिंदकी कैसी है हमें दस दिन होए हैं लग रहा इन कNOUN हमारे साथ tell लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, उन हाउसाइस के लिए तो हमेशकली लाउट आउन है, याद कीजिए आज ओ दिन जब काथमांडू से एक फ्लाइट उडी थी एर इंडिया की, इंडिया एलाइंस की, जिसको दिल्ली आना था और उसको आतंकवादी उन्हाइजक कर लिया था, दिल्ली लेंड करने के बाद हो कई उसको अमरेसर ले गए, उसके बाद कई पाकिसान में उता रहा रहा, आल्टे मिटली उसको कंधार में, अफगानिसान में जा आकर रोग दिया उन्होंने, सैकोड़ो लोग थे उस फ्लाइट के रोग दिया है, तो हमें उस दो गुंटे के फ्लाइट में, अपने उस सीट पर बैठे बैठे, हम तंग हो जाते हैं, परिशान हो जाते हैं, हम उठकर जाना चाहते हैं, हमें लगता है, यह स्पेस बहुत कम है, हमारे पास लेक स्पेस कम है, सुचके देखे, यह लोग तो हफते से भी ज्यादा, कितने दिनों तक आ जापर ना ओटैल सकते थे, ना उट सकते थे, पता नहीं, जिन्दा अपने घर में पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे, पता नहीं कभी अपने उसको देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे, कोई अपना साथ में नहीं था, घूम नहीं सकते थे, फिर नहीं सकते थ जादा कोई अपराद किया है या किसी जूटे केस में जो जेल में पड़े हुए हैं, ज्यादा तो अपरादी ही ही हुँगे, उन्होंने कुछ गलती कियोगी खता कियोगी जिसकी लिए से आज उनको जेल में डाल दिया गया है, जहां पर ना उनके पास टीवी है, ना आखब नहीं, कोई दोस नहीं, कोई अपना नहीं, सोने के लिए अच्छा बिस्तर नहीं, खाने के लिए अच्छा खाना नहीं, हमारे पास तो सब कुछ है ना, हम अपने आपको बचा लेते हैं, तो अपने घर में बैटके ही, अपने आपको बचा के ही, हम देश सेवा कर रहे हैं, शाद देश सिवा करने का इससे अच्छा इससे आसान तरीका है। आज मैं सबसे बात कर रहा हूँ और टेक्नालोजी तो बहुत सारी अच्छी ची आ गई है। लेकिन टेक्नालोजी के वएसे आज कल हम जूम की वएसे मैं तो हर रोज देख रहा हूँ कि कम से कम 500-600 घरों में नॉमली मीटिंग में तो हमारे एसोसेट्स ही आते हैं, फॉर्मल्स में आते हैं, वहीं पर हम मिलते हैं, थोड़ी दिर के लिए मिलते हैं। लेकिन जूम की वएसे, टेक्नालोजी की वएसे, जो हमारे सीनियर्स ने, हमारे डायक्टर साब ने हमें दी, जो जिसके बारे में हमें जानकारी दी, जिसके बारे में हमें नॉलेज दी और उसका इस्तेबाल करके, आज के दिन हम 500-600 घरों में जा रहे हैं। मैं उनके दिल के दरवाजे, उनकी खिटकियां होती हैं। मैं उनके परिवारों को देख पाता हूं, उनके घर को देख पाता हूं, सबका हाल चाल कूछ पाता हूं। ऐसा वक्त अच्छा मिला है, इसका हमें पूरा फाइदा उठाना चाहिए। साथ ही इन दिनों में मैं आप सबसे गुजारेश करूंगा, कि वो लोग जो हमारे फ्रेंट लाइन में रट रहे हैं। वो लोग जो हमें सब बहुत सारी सुधायें दे रहे हैं। इससेशली डॉक्टर्स, नर्सिस, परामेडिकल स्टाफ्स, वारडबऊ, लैब टैक्नीशन, जो हास्पिरल में काम कर रहे हैं। वो अबुलिनस ड्राइवर जो मरीजों के इनर से उद़र ढो रहे हैं। वो DTC के driver और बाकी roadways के drivers, bus drivers जो samples सिदर से उदर ले जा रहे हैं, airless से करमचारी जो carcode हो रहे हैं, railway के वो लोग जो हमारे लिए essential properties का जाम कर रहे हैं, वो लोग जो municipal services दे रहे हैं, वो प्लिस के जवान जो दिन रात आपको छोड़कर हमारे लिए, हमारे इस तुरक्षा के लिए काम कर रहे हैं, वो बहुत सारे paramilitary के लोग, वो सभी दुकानदार, वो medical store वाले, वो जो आज हमें घर में बैठे बैठे सारी सुधाएं दे बाराएं हैं, उन सब का हमें धन्यवाद देना चाहिए, हमें उनका भार मनाना चाहिए, तो मुझे यकीन है कि वो हमें, और हमारे लिए और देश के लिए और जाद अच्छी सिवाए देंगे, और हम बहुत जल्दी इस संकट से भार निकल पाएंगे, दोस्तों एक और रिक्वेस्ट में आप सबसे करना चाहूंगा, वो ये कि अगर आपके पास, आपके मॉबाइल में, आपके वाटसेप पे, आपके फेस्बुक पे, या सोशल मीडिया के थूँ, अगर आपको कुछ नेगटिव निउस मिलती है, कुछ डिप्रेसिव निउस मिलती है, तो प्लीज उसको ना देखें, और बैज जा अपने देख भी लिया, और बैदने के पाद आपको लगता है, कि उससे आपका मूड खराब हो रहा हार, अपसेट हो रहा है, तो इसको फोर आटलीस उसको फोर्वाएल ना करें, क्योंकि जिससे आपका mood कराब होता है जिससे आपका motivation लेग नीचे आता है आपके होसले में अगर dent पड़ता है तो definitely जा आप उसको forward करेंगे कोई और उसको देखेगा तो उसका भी होसला टूटेगा तो ऐसे कोई भी videos ऐसे कोई भी messages ऐसे कोई भी depressing चीजें हम forward ना करें दोस्तों आजकल जो हालात है उसमें मुझे एक share याद आ रहा है मुबाइल की घंटियां हर मिनट बज उठती हैं घर पर दर्वाजे अब दस्तकों को तरसते हैं मुझे तो बजता है WhatsApp तो आते रहते हैं फोन पर दो लोगों से बात हो जाती है लेकिन आजकल कोई हमारे दर्वाजे पर दस्तक देने नहीं आता कोई बात नहीं यह वक्त भी गुजर जाएगा हमारे देश ने इस दुनिया ने बहुत सारी माममारी उसे लड़कर जीत पा होगा यह बंदीशियां टूटेंगी जब हम आजाद होंगे हम फिर से एक दूसरे मिल पाएंगे एक दूसरे के पास जा पाएंगे दूसरे का दुखदर्द पामने सामने बैठकर हम बाट पाएंगे एक दूसरे के जो तकलीफ जेली उनको वैसे तो हम फोन पर और जूम मीटिंग्स के तुरू बाटी रहे हैं, लेकिन फिर से जैसे नॉर्मल लामाई लाइफ थी, वैसी हो जाएगी, हम फिर से सेल्स पर लगेंगे, हम फिर से काम करने लगेंगे, हम फिर से एकनोमिक एक्रटीज को बढ़ाएंगे, लेकिन जब तक ऐसा नहीं होता, जब त सारे दिन न्यूस देखते रहें, ऐसा ना हो कि हम डल हो जाएं, हमारी काम करने की जुआत है, ओ खतम हो जाएं, ऐसा हम ना करें, अपने रूटीन को बंटेन रखें और एक हेल्दी लाइट स्चैल को फोलो करें, अगर मैं अपनी बात करूँ आजकल, तो जितना गरम पानी पीता हूं, फ्रेश होता हूं, उसके बाद फिर मैं 20-25 मिनिट आदे घंटा करी वाक करता हूं चत पे जाकर, उसके बाद फिर मैं आदे घंटे से जादा, हर रोज, आदे घंटे से जादा मैं on the spot running करता हूं, अपनी रूम में ही मुजिक आन करके, उसके बाद क में इसके पहले मैं नोनी जुरूर पीता हूं, हर रोज, अलो वेरा जूस बहुत रेग्लोरी पीता हूं मैं, पहले मैं normally शाम को ही पीता था, सुबह मैं अकसल पूल जाता था, इन धिनों में दोनों टाइम पीता हूं, सुबह भी और शाम भी, उसके बाद ब्रेफस करता ह उसके बाद ना दोके उसके बाद से लोगों को कॉल कर सकता हूं, मैं उनको कॉल करता हूं, फिर मुझे एक बजे का इंजार भड़ा रहता है, जब हमारे ओरनेबल डायक्टर साब, सारे हमारे जाद जू मीटिंग में होते हैं, से वोल इंडिया के सारे टॉप लीडर्स उस म करता हूं, थोड़ा बहुत स्टेचिंग करता हूं, लूजनिंग करता हूं, और अच्छे मौसम है, आजकल चत्पे जाके बहुत अच्छा लगता है, बढ़ी अच्छी हवाय चलती है, और आज पोड़ों सी चत्पे दिखाई देते हैं, कलियों में, तो बहुत अच्छा प्राइम बीतरा है, और मैं भी रिक्वस्ट करूँगा कि आप भी अपनी हेल्थ का भौत ध्यान रखें, और मैं तो चाहूंगा, अगर एक चीज आप मुझसे सीखना चाहें, बहुत साई लोग कहें कि आप सके जैसा बनना चाहते हैं, आप के जैसा होना चाहते हैं, एक अगर आप मुझसे कोई सीखना चाहते हैं, तो मैं वो कहूंगा कि आप डिसिप्लिन सीखें, डिसिप्लिन लाइफ में बहुत ज़रोरी है, डिसिप्लिन अगर नहीं है तो आप लाइफ में क्रो नहीं करेंगे, डिसिप्लिन नहीं है तो लोग आपको लाइफ नहीं अगर आप discipline नहीं है तो लोग आपको छोड़ के चले जाएंगे discipline में आपका routine बाता है discipline में आपकी calling भी आती है discipline में आपकी working भी आती है discipline में आपकी lifestyle भी आती है अगर मैं बात करूँ जब मैं hospitalized था वह साई लोग आपानते हैं जब मुझे साल पर हॉस्पिल में रहना पड़ा था करीब तीन में तक ICU में था मैं और यह discipline में उस ICU में नहीं तोड़ा था अपने elbows की moment करता था सोटल के moment कर सकता था उस वक्त में करने के कोसिस करता था मुझे याद है जब आपरेशन थेटर आई-सी यू एक जैसा लिखता था मुझे लगाता है कभी आई-सी तेटर में मेला लगा रहा था समझ में यादा था कि ICU में हूं या OT में हूं मुझे या याद है doctor's nurses जो वहाँ पर होते थे और उसके बाद भी रो नहीं रहा है उसके बाद भी चिख नहीं रहा है तो ऐसे example हम सेट करें रोने से चीखने से आपका दद कम नहीं हो जाएगा आपका चेरा लटकाने से आपके तकलीफे कम नहीं हो जाएगी मुझः आने से बहुत स वो आपको गाइड करेंगे कि financial planning कैसे होती है और जो direct selling industry है ये सबसे पहले recover करेंगी और इस बात के यकीन मैं आपको दिला सकता हूं क्योंकि मैं और बाकी leaders सभी seniors हर रोज मिलते हैं बात करते हैं ड्रेक्टर के साथ touch में हैं management के साथ touch में हैं तो उनसे बात करने के बाद ये ज सबसे पहले करेंगी common हालात की बात कर रहा हूं जब lockdown नहीं है जब हम normal life जी रहे थे पहले की तरह है अगर ऐसे वक्त की में बात करूं तो जो अमीर लोग होते हैं उनके पास बहुत सारे रास्ते होते हैं अपनी कमाई बढ़ाने के पास बहुत सब्सक्राइब से एक से जाता है अपनी कमाई करने का क्योंकि ये लोग जातर ऐसे कामों में लगे होते हैं जिसमें की उनको मुझकार मिली हैं अगर सच बताओं तो आजकल जो वर्कर्ष में एक मेट चाहिए तो आपको अच्छी मेट नहीं मिल पाती अगर आप अपने घर को रिपेर करना चाहते हैं तो आपको मिस्तरी और मज़ूर नहीं मिल पाते हैं आपको खेट में काम करने के लिए मज़ूर चाहिए तो आपको खेट में काम करने के लिए मज़ूर चाहिए तो आपको खेट में काम करने के लिए ये पॉसे मिल नहीं होता है तो यह वो इंडुस्ट्री है जिसमें आपना कौन है और पराया कौन है हमारा साथ देवनाय वाला लोग आदमी कौन है और हमारी टांग किशने वाला लोग आदमी कौन है यह इंडिस्ट्री है जहां पर आप अपने लिए हम सब्सक्राइब काम करके भी कभी ठकेंगे नहीं किसमत वाले हैं क्योंकि हम डारेट सेल जिसमें हम काम कर रहे हैं अब वक्त है अपने तैयारी करने का अब वक्त है पॉस्टिव रहने का अब वक्त है अपने आपको अच्छे महाल में रखने का होस्णा रखिए दोस्तों जैसे फिछले कुछ दिन गुज़ोय हैं आगे कुछ दिन लेंगे दोस्ते यह वो वक्त है, जब हम अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, जान है तो जहान है दोस्ते यह वो वक्त है जब हम पॉज्टिव रहें। क्योंकि जब तक आप हमारे साथ में हैं, आप हमारे अप्लाइन हमारे साथ में हैं, हमारी डाउन लाइन आपके साथ में हैं, कुछ दिन के लिए हम काम नहीं कर पाया, कुछ दिन हमने कमाई नहीं की, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके साथ में हैं, आपका हंसला आपके साथ में है कि आप्लाइन का सपोर्ट उनका अश्रवाद और उनकी याजिनस अगर आपके साथ में है। और आपके deploy नाइन आपके साथ में है तो कुछ भी नहीं गया है। फिर से बिल्ड करेंगे उनको पूर कीजिए और अपना बहुत ख्याल रखिए आजी